भौम प्रदोष, भौम प्रदोष, भौम प्रदोष आ गई है। भौम प्रदोष कई दिनों से इंतजार था और इसीलिए इस मौके को आपको गंवाना बिल्कुल भी नहीं है। मंगलवार की त्रयोदशी, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, हम सभी जानते हैं कि कल त्रयोदशी तिथि है और यह प्रदोष की तिथि मंगलवार के दिन आई है, यानी भौम प्रदोष का बहुत ही शुभ और दुर्लभ योग बन रहा है। आश्विन मास का पवित्र महीना चल रहा है। आज के इस वीडियो में हम तीन विशेष उपायों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला उपाय कार्य सिद्ध का होगा, जो कि लाल मसूर की दाल से किया जाएगा। दूसरा उपाय शहद की टीकी लगाने का होगा और तीसरा उपाय रोग मुक्ति का विशेष उपाय होगा। ये तीनों उपाय आपको कल के दिन यानी 15 को मंगलवार के दिन करना है। आपको बता दें कि भौम प्रदोष व्रत के दिन हनुमान और शिव जी की पूजा की जाती है। मान्यता है कि भौम प्रदोष व्रत करने से मांगलिक दोष दूर होते हैं। पंचांग के अनुसार शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि की शुरुआत 15 अक्टूबर 2024 सुबह तीन बजकर बयालीस मिनट पर होगी और समापन अगले दिन यानी 16 अक्टूबर को बारह बजकर उन्नीस मिनट पर होगा। उदयातिथि पड़ने के कारण उपवास 15 अक्टूबर को रखा जाएगा। प्रदोष काल का जो समय है वो शाम पाँच बजकर इक्यावन मिनट से लेकर रात आठ बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। हो सके तो प्रदोष काल के समय ही यह उपाय करें, क्योंकि प्रदोष काल के समय भगवान शिव साक्षात शिवलिंग में वास करते हैं। अगर आप उस समय यह उपाय करते हैं तो आपके जीवन की सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अब हम बात करते हैं पहले महा उपाय। ये उपाय उन बच्चों के लिए बेहद लाभकारी है जो पढ़ाई में ध्यान नहीं देते, माता-पिता की बातों का पालन नहीं करते या जिद्दी और चिड़चिड़े हो गए हैं। साथ ही यह उपाय किसी भी प्रकार की मनोकामना की पूर्ति के लिए किया जा सकता है। विशेष रूप से ये उपाय माताओं के लिए सुझाया जाता है जो अपने बच्चों के लिए इसे कर सकती हैं, लेकिन कोई भी व्यक्ति अपनी मनोकामना की सिद्धि के लिए इसे कर सकता है। इस उपाय के लिए सबसे पहले एक चम्मच शहद की आवश्यकता होती है। शहद लेकर शिव मंदिर जाना होता है, क्योंकि यह उपाय भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। जब मंदिर पहुंच जाएं तो सीधे हाथ की तीन उंगलियों, तर्जनी, मध्यमा और अनामिका पर शहद लगाना है। इन तीनों उंगलियों को एक साथ मिलाकर शिवलिंग पर ओम का निशान बनाना है। ओम के साथ चंद्र बिंदु भी बनाना आवश्यक है। यह प्रक्रिया पूरी करने के बाद जो शहद आपके हाथ में बच जाता है उसे माथे पर टीकी के रूप में लगाना होता है। अगर यह उपाय अपने बच्चों के लिए कर रहे हैं तो उस शहद को किसी भी तरह से बच्चों के सिर या मस्तक पर लगाना चाहिए, चाहे वह उनके सोने के समय हो या किसी अन्य मौके पर।
शहद का स्पर्श उनके शरीर पर होना अनिवार्य है। ये उपाय बच्चों के व्यवहार में सुधार लाने, उनकी पढ़ाई में ध्यान बढ़ाने और उनके जीवन की सभी बाधाओं को दूर करने के लिए अत्यधिक प्रभावी माना जाता है। इसके अतिरिक्त अगर किसी की खुद की कोई मनोकामना है तो ये उपाय करने से उसे भी पूरा करने में सहायता मिलती है। ये हो गया पहला महा उपाय। अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की। कार्य सिद्धि और ऋण मुक्ति के लिए यह उपाय अत्यंत प्रभावशाली माना जाता है। विशेष रूप से मंगलवार के प्रदोष काल के दौरान किया जाए तो इसका महत्व और बढ़ जाता है। प्रदोष काल का समय भगवान शिव की उपासना के लिए शुभ होता है, क्योंकि मान्यता है कि इस समय भगवान शिव साक्षात शिवलिंग में वास करते हैं। इस उपाय के लिए सबसे पहले आपको लाल मसूर की दाल के ग्यारह दाने, शहद की एक बूंद, एक टुकड़ा गुड़ और तांबे के पात्र में जल एकत्र करना होगा। इन सामग्रियों को लेकर आपको भगवान शिव के मंदिर जाना है। वहां पहुंचकर शहद से अपनी अनामिका उंगली, तीसरी उंगली का उपयोग करते हुए शिवलिंग पर ओम का निर्माण करें। ओम भगवान शिव का पवित्र प्रतीक है और इसे बनाना शिव की कृपा प्राप्त करने का साधन माना जाता है। ओम के निर्माण के बाद उस पर ग्यारह लाल मसूर की दाल के दाने अर्पित करें। यह उपाय ऋण मुक्तेश्वर महादेव की आराधना के रूप में किया जाता है। ग्यारह बार आप जाप करें और भगवान शिव से ऋण मुक्त करने की प्रार्थना करें। इसके बाद तांबे के पात्र में रखा जल, जिसमें गुड़ का टुकड़ा डाला गया हो, शिवलिंग पर अर्पित करें और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते रहे। यह मंत्र शिव की कृपा और आशीर्वाद के लिए अत्यंत शक्तिशाली माना जाता है। इस उपाय का मुख्य उद्देश्य कर्ज से मुक्ति पाना है और इसे वह व्यक्ति ही कर सकता है जिसने कर्ज लिया हो। यह उपाय न केवल ऋण से छुटकारा दिलाने में सहायक है, बल्कि इसके माध्यम से भगवान शिव की कृपा से कार्यों में सफलता और जीवन में समृद्धि भी प्राप्त होती है। प्रदोष काल का जो समय है वो शाम पांच बजकर इक्यावन मिनट से लेकर रात आठ बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। हो सके तो प्रदोष काल में ही यह उपाय करना। यह हो गया दूसरा उपाय। अब हम बात करते हैं तीसरे उपाय की। उन लोगों के लिए अत्यधिक प्रभावी है जिनके विवाह में किसी न किसी कारण से अड़चने आ रही हैं। यदि सगाई होती है और बार बार टूट जाती है, विवाह की बातचीत बनते बनते बिगड़ जाती है या किसी ग्रह बाधा के कारण विवाह में देरी हो रही है, तो यह उपाय करना चाहिए। इस उपाय के लिए सबसे पहले बाजार से दस रुपए का केसर का पैकेट खरीदना है। घर आकर इस केसर को थोड़े से जल में घिस लेना है और उसे एक कटोरी में निकाल लेना है। इसके बाद तांबे के पात्र में जल भरकर और एक लोटा जल लेकर भगवान शिव के मंदिर में जाना है।
मंदिर में जाकर सबसे पहले शिवलिंग पर एक लोटा जल अर्पित करना है। अब केसर का जो जल तैयार किया है उसका लेपन बेलपत्र के चिकने भाग पर करना है। बेलपत्र को इस प्रकार पकड़ना है कि उसकी डंठल नीचे की ओर हो और इसे शिवलिंग पर अर्पित करना है। जब बेलपत्र अर्पित करें तो जिस व्यक्ति का विवाह नहीं हो पा रहा है उसका नाम और गोत्र लेकर शिवजी से प्रार्थना करें कि विवाह में आ रही सभी बाधाएं दूर हों। ये उपाय करने से तीन महीने के अंदर विवाह संबंधित सभी समस्याएं दूर होने लगती हैं। इस उपाय को उस व्यक्ति के नाम से किया जा सकता है जिसका विवाह नहीं हो रहा हो, चाहे वह व्यक्ति खुद उपाय करे या परिवार का कोई सदस्य उसकी ओर से करे। जब प्रदोष व्रत मंगलवार के दिन पड़ता है तो इसे भौम प्रदोष कहा जाता है। मंगलवार को मंगल ग्रह से जोड़ा जाता है, जो साहस, शक्ति, भूमि और कर्ज जैसी चीजों पर प्रभाव डालता है। भौम प्रदोष का व्रत करने से जीवन की विभिन्न समस्याओं का समाधान होता है। ये व्रत अमंगल को दूर करने, कर्ज से मुक्ति दिलाने और जीवन में सुख समृद्धि लाने के लिए विशेष रूप से प्रभावशाली माना जाता है। मंगल ग्रह से संबंधित होने के कारण यह व्रत कर्ज की समस्याओं को दूर करने में मदद करता है और व्यक्ति को मानसिक और शारीरिक रूप से मजबूत बनाता है। इस व्रत का पालन करने से भगवान शिव की कृपा से जीवन में आने वाली कठिनाइयों, रोगों और शारीरिक कष्टों का नाश होता है। भौम प्रदोष का व्रत न केवल आध्यात्मिक शांति देता है, बल्कि भौतिक जीवन की समस्याओं को भी हल करने में सहायक होता है, जिससे व्यक्ति को सुख, समृद्धि और कष्टों से मुक्ति मिलती है। तो आज की इस वीडियो में हमने तीन महा उपाय के बारे में बता दिया। हो सके तो ये उपाय प्रदोष काल के समय ही करना। प्रदोष काल का जो समय है वो शाम पाँच बजकर इक्यावन मिनट से लेकर रात आठ बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। हो सके तो प्रदोष काल के समय ही यह उपाय करें, क्योंकि प्रदोष काल के समय भगवान शिव साक्षात शिवलिंग में वास करते हैं। अगर कुछ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना। हर हर महादेव दोस्तों।